हुआ अनोखे बच्चे का जन्म, दर्शन के लिए लोगों की लग रही है लाइन। कानपुर के बलरामपुर गांव में जन्मी एक नवजात बच्ची की मौत के बाद लोगों ने उसे मां काली का रूप दे दिया। इस बच्ची की गर्दन से ऊपर का हिस्सा काला और नीचे का हिस्सा साफ था। अब उसके दर्शन के लिए दूर दूर से लोग आ रहे हैं और पैर छूकर आशीर्वाद ले रहे हैं। गांव में रहने वाले छोटेलाल की बेटी कृष्णा ने बच्ची को जन्म दिया था। नवजात बच्ची का चेहरा काला और गर्दन के नीचे का हिस्सा साफ था। बच्ची की आंखें बड़ी बड़ी थीं। इसके अलावा नाक और मुंह का आकार भी सामान्य से बड़ा था। उसकी जीभ भी बाहर निकली हुई थी। जन्म के करीब आधे घंटे तक बच्ची जिंदा थी, उसके बाद बच्ची ने दम तोड़ दिया। वहीं कृष्णा के चाचा ने बताया कि जैसे ही गांव के बड़े बुजुर्गों को इस बात की जानकारी हुई तो सभी मौके पर पहुंचे। उनका मानना है कि बच्ची के रूप में यह मां काली का अवतार है। उन्होंने कहा कि नवजात को दफनाने से पहले इसकी पूजा अर्चना करनी होगी। इसके बाद बच्ची को देखने और दर्शन करने के लिए दूर दूर से लोग आने लगे। लाल चुनरी में लिपटे मृत नवजात पर अभी तक करीब दस हजार रुपये का चढ़ावा चढ़ाया जा चुका है। बच्ची को जन्म देने वाली मां कृष्णा के मुताबिक गांव में रिवाज है कि लड़की का पहला बच्चा उसके मायके में होता है, इसीलिए वह दो महीने पहले ही मायके आ गई थी। ऐसे में उसके ससुराल वाले कह रहे हैं कि बच्ची को वह अपने गांव ले जाकर दफन करेंगे। वहीं मायके पक्ष के लोग नवजात को नहीं ले जाने दे रहे हैं। इस वजह से अभी तक बच्ची का अंतिम संस्कार नहीं सका है हो।